हेलो फ्रेंड्स, मैं सी रेनू सिंघल आप सब लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल law wallet पे स्वागत करती हूँ। कल थर्टी फर्स्ट मार्च को नंबर ऑफ स्मॉल इन्वेस्टर्स में एक टेंशन की लहर दौड़ गई। हुआ क्या, एक ऑफिशियल मेमोरेंडम सर्कुलेट हुआ जिसके अकॉर्डिंगली सेविंग्स पर, फिक्स्ड डिपॉजिट्स पर, PPF, KVP, NSC मीन्स इसी तरह की जो स्मॉल इन्वेस्टमेंट्स होती है, जो जनरली स्मॉल इन्वेस्टर करते हैं, उस पर इंटरेस्ट रेट में काफ़ी भारी गिरावट आ गई, मीन्स बहुत कम कर दिए गए। तो देखते हैं कि ऐसा क्या हुआ और अब एक्चुअली रेट क्या है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel law wallet subscribe नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। वहीं अगर आपने अभी तक law wallet मैगजीन हमारी सब्सक्राइब नहीं की है तो आप बिलीव कीजिए बहुत इंपॉर्टेंट थिंग आप मिस कर रहे हैं। तो देखते हैं आज के वीडियो में ऑफिशियल मेमोरेंडम। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक ऑफिशियल मेमोरेंडम आया, कहाँ से, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर से थर्टी फर्स्ट मार्च को, जिसके अकॉर्डिंगली सेविंग डिपॉजिट्स पर जो इकतीस मार्च तक हमारा रेट था, मीन्स लास्ट क्वार्टर का फोर परसेंट, उसे थ्री पॉइंट फाइव परसेंट कर दिया गया एनुअली। टर्म डिपॉजिट पर एक साल के साढ़े पाँच से फोर पॉइंट फोर, सेकेंड ईयर का फाइव पॉइंट फाइव से फाइव, तीन साल के लिए फाइव पॉइंट फाइव से फाइव पॉइंट वन, पाँच साल के लिए सिक्स पॉइंट सेवन से five point eight and five year recurring deposit पर फाइव पॉइंट एट से फाइव पॉइंट थ्री। इसी तरह से सीनियर सिटीजन की सेविंग्स पर काफ़ी अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, वो भी सेवन पॉइंट फोर से six point five. Monthly income scheme पर भी सिक्स पॉइंट सिक्स से five point seven. National saving certificate से NSC कहते हैं सिक्स पॉइंट एट से five point nine, PPF seven point one से सिक्स पॉइंट फोर, किसान विकास पत्र सिक्स पॉइंट नाइन मीन जो पहले वन ट्वेंटी फोर मंथ्स में मेच्योर हो रहा था उसे सिक्स पॉइंट टू करके वन थर्टी एट मंथ्स की मेच्योरिटी आ गई। Similarly Sukanya Samriddhi account scheme में भी सेवन पॉइंट सिक्स से सिक्स पॉइंट नाइन रिड्यूस कर दिया गया। इसकी कंपाउंडिंग भी यहाँ सातवें कॉलम में दी गई है। इस रीजन से सभी स्मॉल इन्वेस्टर टेंशन में थे कि यार पहले इतनी प्रॉब्लम है और प्लस अब हमारे जो हमने सेफ सिक्योरिटी कर रखी थी, सेफ इन्वेस्टमेंट कर रखी थी, उसमें भी हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट इतना रिड्यूस हो गया कि जस्ट वो इन्फ्लेशन को ही कवर कर रहा है और हमारा कुछ भी रेवेन्यू जनरेट नहीं हो रहा। तो अब देखते हैं कि फाइनेंस मिनिस्टर से हमारे पास क्या ट्वीट आया। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने कहा कि जो इंटरेस्ट रेट है स्मॉल सेविंग स्कीम के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के shall continue to be at the same rate which existed in the last quarter of 2021, यानी कि जो अभी पुराने रेट थे वो वही रहेंगे। 2021 के जो लास्ट क्वार्टर के हमने पुराने रेट देखे थे, that is rates that prevailed as at 31st March 2021, उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा। तो लोगों को ये बहुत ज़्यादा खराब लगा कि पहले आप एक ऑफिशियल मेमोरेंडम निकालते हैं और उसके थ्रू बिना कोई टाई अप किए, बिना कोई प्लानिंग किए हम रेट रिड्यूस कर देते हैं, फिर एक सिंपल ट्वीट के थ्रू वापस से कह देते हैं कि रेट वही रहेंगे जो लास्ट क्वार्टर में थे। पर जस्ट मेरे पास कोई किसी को क्रिटिसाइज करने की कोई इंटेंशन नहीं थी, मैं सिर्फ ये बताना चाह रही थी कि क्या मार्केट में चल रहा है, इस तरह के लोग कमेंट्स कर रहे हैं। तो पर अभी क्रक्स ये है कि स्मॉल इन्वेस्टर्स को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, उनके वही रेट रहेंगे जो 31 मार्च 2021 को प्रिवेल करते थे। Thank you, that's all for today. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you.